अब बोलेगा कोरबा, सबके राज खोलेगा कोरबा में। आ, आज हम हैं वार्ड क्रमांक 51 में। मैं हूं आपका होस्ट सत्या जायसवाल। आ, वार्ड क्रमांक 51 की पार्षद है श्रीमती श्यामा कंवर, जो कि आज हम कई बार कई बार हमने उनको फ़ोन किया, कई बार उनको फ़ोन लगाया, लेकिन वो आ, हमारे फ़ोन को अटेंड करने के बाद नदारद रहे हैं और उसके पार्षद पति से भी हमने संपर्क की, लेकिन वो यहाँ मौजूद नज़र नहीं आए हैं। चलिए, तब तक हम यहाँ पब्लिक आ चुकी है, पब्लिक के बीच में हैं और हम लोगों से जानते हैं कि उनके कार्यकाल साढ़े तीन साल का कार्यकाल गुजर चुका है। आ, क्या कहना चाहेंगे भैया, किस तरह का कार्य उन्होंने किया है, क्या किस तरह संतुष्ट हैं उनसे आप?
हम लोग हम तो पार्षद महोदय से संतुष्ट नहीं हैं। कोई भी हमारे वार्ड में विकास का काम ये साढ़े तीन साल में नहीं हुआ है।
जी जी
जी।
जहाँ तक कहा जाए कि वार्ड में समस्याओं का जो जैसे हमें सूचना मिली है कि किस तरह का है सर, बताएंगे आप?
नहीं, पार्षद रिलेटेड तो कुछ समस्या तो बहुत है, किंतु समस्या का तो पता नहीं चल रहा है क्या काम कराए हैं। साफ सफाई का तो कोई काम हो ही नहीं रहा है, गंदगी तो चारों तरफ फैला हुआ है। पानी का लाइन खोद दिए हैं और वो पानी तो लाइन चालू भी नहीं हुआ, नाली भी भरे नहीं है। अभी वो गड्ढा हो गया है, वो जानलेवा गड्ढा बन गया है, किसी को जान जा रहा है, किसी को गिर जा रहा है, सब कुछ हो रहा है। और स्वेरेज सिस्टम का कंप्लीट नहीं हुआ, वो आधा करके रख दिए, ऐसा कर दिए जो अभी कॉलोनी वालों को बाहर निकलना मुश्किल हो रहा है, इतना गंदगी फैल रहा है। तो कौन सा काम हुआ पता नहीं चल रहा है।
चलिए चलिए बताइए सर, कितने किस तरह से यहाँ वार्ड के कार्यों से संतुष्ट नजर आ रहे हैं?
संतुष्ट इसलिए नहीं है, साफ सफाई बिल्कुल नहीं हो रही है। और जो सीवरेज लाइन आज नाली रोड आप पार कर नहीं पाएंगे, आप में से किसी को मैं ले जाके दिखाएंगे उसको, तो उसको कईयों विगत कईयों वर्षों से वो चैम्बर भर के रोड के ऊपर से बह रही है, जस्ट बगल में आदमी बसे हुए हैं।
जी जी जी। अच्छा।
तो इतनी गंदगी फैल रही है वहाँ। डेली नगर निगम के कर्मचारी, वो सफाई कर्मचारी वहाँ आते हैं, दो चार तीन घंटा दो घंटा बैठते हैं, सात आठ लोग। अभी करीब एक हफ्ता से मैं देख रहा हूँ, वो लोग चले जाते हैं।
सर सा, साढ़े तीन साल का समय गुजर चुका है, आप लोगों ने उसकी शिकायत की थी?
शिकायत की है तभी तो सफाई कर्मचारी आ रहे हैं, नहीं हो रहे।
काम नहीं हो रहा है, क्या क्या कहना चाहेंगे भैया?
क्या बताए, बताने के लिए सब कुछ है, आपका कैमरा फुल हो जाएगा।
जी जी।
हाँ हाँ, जगह जगह पे लाइट नहीं है। सब लोगों को बोले, वो सब लोग भी कहने नहीं सुनते हैं, समझ गया। नाली कोई नहीं है, अभी पानी आया था दो बार, घर में पानी घुस गया। आप चल के रोड चलिए, हम मैं दिखाता हूँ क्या सफाई है। खाली नेता लोग बोलते कि हम काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। रोड में चलना डेली एक एक्सीडेंट, एक जान जा रही है। लाइट की नहीं है व्यवस्था। गार्डन में सड़सठ लाख का काम हुआ, वो आधा अधूरा पड़ा हुआ। अमृत योजना कंप्लेंट करो, सब आयुक्त को भी की, वो भी सुन, ये इसका आंसर होता है, इसका निकल जाता है, कोई उल्टी बात करता है।
अच्छा, पार्षद मतलब आयुक्त।
पार्षद तो देखे ही नहीं है, आता ही नहीं है, क्या काम है नहीं है। हमारी कोई समस्या है तो घर में नहीं मिलता है। लोग तो अभी मतलब बताएंगे, घर घर जाके देखोगे तो स्थिति आपको मिल जाएगी पार्षद की।
चलिए चलिए हम लोगों से इधर से भी जानते हैं, बताएं भैया कितने संतुष्ट नजर आ रहे हैं पार्षद से आप?
यहाँ के पार्षद से क्या है, सिर्फ यहाँ के लोग ही नहीं, पूरे वार्ड के कोई भी संतुष्ट नहीं है। पहली बात तो पार्षद जो है श्यामा दास जी, उनको कोई जानता ही नहीं है। जो जानते हैं उनको पति को जानते हैं, है ना। उनके पति का जो रवैया है बिल्कुल ठीक नहीं है। वो स्वयं में खुद को पार्षद समझने लगे हैं। जब भी हम कोई काम लेके जाते हैं पार्षद महोदया के पास, उनका सीधा एक ही स्टेटमेंट रहता है कि अभी आपके भैया घर पे नहीं है, जब भैया आएंगे तब काम होगा। तो भैया के आने का वेट करें क्या हम? अभी कुछ महीने पहले जो एक प्रेस बाइट में उन्होंने बोला था, यहाँ जो पाँच करोड़ सत्तर लाख का काम करने का उन्होंने अर्जी दिया था, जिसमें से कि तीस करोड़ चालीस लाख के आसपास का शायद काम हुआ है। तो मैं ये जानना चाहता हूँ, तीस करोड़ चालीस लाख रुपए क्या काम हुआ है? सॉरी सॉरी तीन तीन करोड़ का चालीस लाख का क्या काम हुआ है यहाँ पे? यहाँ अमृता योजना के तहत दो तीन पार्क बने हैं, सिक्सटी सिक्स लैक्स के पार्क बने हैं, जिसमें कि अभी हार्डली सिक्स मंथ्स हुए हैं, झूले लगे हैं, सारे झूले उखड़ गए हैं, घास का कोई मेंटेनेंस नहीं है। जिस काम में पाँच पाँच साल का मेंटेनेंस है, उसमें महीने में एक बार आया, झाड़ू लगाया, टाइल्स पे हो गया, यही काम है। कोई काम पूरा नहीं हुआ है। जो पार्क एक साल पहले बने हैं वो तो कोई बता ही नहीं सकता कि एक साल पहले जस्ट अभी अभी बना है। आगे चलते हैं लाटा गांव की तरफ। लाटा गांव में समस्या ये है, अगर अभी बारिश हो जाए थोड़ी सी भी, आप मोटरसाइकिल यहाँ से वहाँ तक दस मीटर क्रॉस नहीं कर पाएंगे, इतना गंदा हालत है। जो इससे पहले जो वीडियो आया था उसमें लोगों ने बाइट दिया था, सब लोग जो हैं वहाँ के वहीं उन्हीं के आसपास के परिचय के लोग हैं, एक ही पार्टी के लोग थे। उसमें उनका कहना है कि हाँ सब काम हो रहा है, सही काम हो रहा है। सही काम क्या हुआ? अपने घर के आसपास के पार्षद है क्या सिर्फ सिर्फ या वार्ड के पार्षद हैं?
वार्ड के पार्षद।
वार्ड के पार्षद हैं। वो जो काम कर रहे हैं सिर्फ अपने घर के आसपास में कर रहे हैं। यहाँ मेरे भाई हैं लाटा से, इनसे पूछ लीजिए, वो अपने घर के पास, उनके पूरे घर के पास लाइट्स लगे हुए हैं, लाटा में कहीं लाइट नहीं है, कहीं रोड अभी तक नहीं बना है।
चलिए हम हमारा अगला दौरा लाटा ही होगा। चलिए आप बताइए भैया कितने संतुष्ट नजर आ रहे हैं आप पार्षद?
हम लोग तो संतुष्ट है ही नहीं। अभी कुछ पहले टाइम पे उनसे कुछ विवाद हो चुका था अपने बस्ती के लड़के लोगों से। उसके बाद वो, वो उसके बाद माफ़ी वाफ़ी मांगे हो और अपने लाटा में एक भी लाइट नहीं है और उनके घर से दो दो लाइट लगे एलईडी में, एलईडी लाइट।
उनके पति का क्या है, दारू पी के लड़का।
मतलब अपने साइड फायदा ले रहे हैं, दूसरों को फायदा नहीं दे रहे हैं। क्या कहना चाह रहे थे, क्या दारू पी के?
सर यही है कि वो पार्षद ना ना हो के पार्षद पति पार्षद पति हैं, फिर भी खुद को पार्षद समझने लगे हैं। उनका क्या है, रेपुटेशन भी कुछ उतना खास अच्छा नहीं है। गली मोहल्ले के लड़कों के साथ झगड़ा करना, उनके ऊपर अभी हाल ही में केस भी हुआ है, इस तरह का है इनका रवैया।
ये, ये, ये अभी तो हमारे पास पार्षद यहाँ पर मौजूद नहीं है, हमने कई बार फ़ोन में भी कोशिश की है, फिर भी वो हमारे बीच उपस्थित नहीं हो पाए। आ, फिर भी हम लोगों से यहाँ जान रहे हैं कि किस तरह की संतुष्ट, किस तरह का संतुष्टि भरा कार्य वो कर रहे हैं।
देखिए, वार्ड क्रमांक 51 जो है ये कोरबा पश्चिम का एरिया है और बहुत बड़ा वार्ड है ये। और इस वार्ड का जो पार्षद है, मेरे ख्याल से हमारे वार्ड के 70% लोगों ने तो वार्ड का वार्ड पार्षद का तो चेहरा ही नहीं देखे हैं। जो क्या नाम बताए वार्ड श्यामा दास बाई महंत, ये आज तक हम, मैंने तो नहीं देखा हूँ मैं, जबकि यहाँ पर विगत 20-25 साल से कंटिन्यू लगातार रह रहा हूँ और भी बहुत सारे भाई लोगों ने नहीं देखे हैं। उनके पार्षद पति हैं एक, जो अपने आप को पार्षद समझते हैं, कोई काम नहीं कराते। भैया हमारे कॉलोनी के अंदर पे ये पोजीशन है, हम लोगों ने लड़ झगड़ करके नगर निगम से जिम के लिए यहाँ पर कॉलोनी में सामान मंगवाया, पाँच लाख रुपया का सामान भी प्रोवाइड किया निगम ने। उसको उठा करके कुछ झोला छाप कांग्रेसियों की मदद से उनने अपना घर के पास में ले जाकर के घर में रखा है कि कहाँ पर बंद किया कि बेच दिया। वो जिम का आज तक पता नहीं है, वार्ड का कोई भी सदस्य उस जिम का फायदा नहीं उठाया, वो जिम का सामान कहाँ गया वो पार्षद महोदय बताएंगे। वो आते हैं तो आने को तैयार नहीं है, हम पूछते हैं बताने को तैयार नहीं है। कुछ झोला छाप कांग्रेसी हैं जो उनके साथ खड़े रहते हैं और वो अपना पूरा गोलमाल हो, बंदर बाट चल रही है पूरी की पूरी।
मतलब बंदर बाट, बंदर बाट स्थिति।
बिल्कुल।
जी जी जी, क्या कहना चाहेंगे सर?
पार्षद के द्वारा बहुत यहाँ के वार्ड की समस्याओं को लेकर बहुत ज़्यादा प्रयास, बहुत ज़्यादा संघर्ष हमेशा ये कर रहे हैं। जैसा विकास वार्ड में होना था वैसा विकास तो नहीं हुआ, मगर कुछ कुछ थोड़ा विकास हुआ है। मगर महापौर और विधायक जी के द्वारा पश्चिम क्षेत्र को हर हमेशा अनदेखा किया जाता है। इस कारण से यहाँ पर विकास में रफ्तार नहीं आ पाई, धीमी है और जैसा विकास वार्ड वासी जाते हैं वैसा विकास अभी तक यहाँ पर नहीं दिखा, मगर कुछ कुछ विकास पार्षद ने संघर्ष प्रयास करके किए हैं।
चलिए ये फिलहाल जी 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 ये कह रहे हैं कि कुछ काम उन्होंने
मैं जवाब दूंगा, मैं जवाब दूंगा, मैं जवाब दूंगा। ये भाई साहब हैं जो बोल रहे हैं पार्षद कुछ कुछ विकास किए हैं, तो हम लोग सारे जनता को ये मालूम है जो सिर्फ इस वार्ड में प्रोग्रेस हुआ है तो एक दारू भट्टी खुला है, जिसका दारू भट्टी का उन्होंने खुलेआम स्कूल के बगल में, जबकि यह नियम है गवर्नमेंट का, कोई भी स्कूल मंदिर के बगल में दारू भट्टी नहीं खुल सकता है, लेकिन ये कांग्रेस महापौर के संरक्षण में और ये महामहिम पार्षद के संरक्षण में वो दारू भट्टी का निर्माण हुआ, जो वार्ड में शाम के टाइम छः बजे के बाद इस रोड पर चलने के लिए लोगों को सोचना पड़ता है।
जी जी
एक तो पूरे रोड उखड़ रहे हैं, अभी रोड की क्वालिटी अभी एक साल पहले बना है, उसके तीन महीना बाद पूरे रोड को खोद दिया गया पूरे कॉलोनी में, अभी तक उसका कंक्रीटिंग नहीं किया गया, पाइपलाइन का काम किया गया जो वो केंद्र सरकार का योजना है, केंद्र सरकार के योजना से पाइपलाइन का काम हुआ, लेकिन उसका लाभ कुछ नहीं है, नहीं है, उससे पानी नहीं है।
जी जी, अच्छा, जी जी, अभी भी पानी मतलब नहीं आया।
सीवरेज सीवरेज।
इसका विरोध, शराब भट्टी का विरोध हमारी पार्टी जनता कांग्रेस जोगी ने पूर्ण रूप से विरोध किया गया था। उस, उस प्रांगण में जाके विरोध किया गया था, मगर यहाँ पर पुलिस प्रशासन द्वारा हमको धमकी दिया गया कि आप लोग को अंदर कर दिया जाएगा, जेल भेज दिया जाएगा, आप लोग तत्काल उठो। उसके बाद भी हम लोग डटे रहे, मगर शासन के सामने किसका क्या चलता है। रही बात यहाँ पर, मैं तो बोल रहा हूँ यहाँ नाली जो पाइप, अभी पानी का पाइप जो गड़ा है, और शहर में, कोरबा शहर में जबकि सबसे ज़्यादा ज़रूरत झुग्गी झोपड़ियों में है, शहर में पानी की उतनी ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, मगर महापौर और विधायक के द्वारा पहला पानी का प्राथमिकता कोरबा शहर को दिया। तो पश्चिम के क्षेत्र, पश्चिम क्षेत्र के साथ हमेशा ही विधायक, चाहे महापौर हो चाहे सांसद हो, हमेशा ही अनदेखा पश्चिम क्षेत्रों के साथ किया जाता है।
जी जी, कैमरे कैमरे साइड कैमरे साइड देख के बोलिए। चलिए, हमारे बीच हम कार्यक्रम को चला ही रहे थे, इसी बीच हमारे बीच कुछ महिलाएं हमारे बीच उपस्थित हुई हैं। आइए हम जानते हैं क्या आप आप बताएंगे यहाँ पर वाकई क्या इस तरह का कार्य यहाँ जो पार्षद जी हैं उनके कार्यकाल में कार्य संतुष्टजनक रहा है कि नहीं रहा है?
इधर आइए। हाँ भैया, ये तो है कि यहाँ बहुत तकलीफ़ है, हर जगहों पे तकलीफ़, हर एक एक बातों को लेके महिलाओं को भी है, वार्ड वालों को भी है। और मैं तो आज तक ये नहीं समझ पाई कि जब पाँच साल होने को आता है तब यहाँ बहनें बनती हैं और ऐसे चार साल क्यों नहीं याद आती।
जी जी नहीं, वो उसके पर्सनल मुद्दे पे ना जाए। आ, मैं समझता हूँ कि आप वार्ड के कार्यों की बात करें,
वार्ड की कार्यों में तो मेरे हिसाब से एक तरह से देखा जाए तो साडा के अंदर कॉलोनी में तो कुछ व्यवस्थाएं हैं, पर जब बस्ती में जाएंगे तो बेचारों को बहुत तकलीफ़ है कि नाली देख।
क्या कहने चाहेंगे मैम?
यहाँ भी कोई डेवलपमेंट नहीं है। बेसिक जितनी भी एमिनिटीज़ हैं वो सब मिसिंग है यहाँ पर।
हम्म,
ना हम लोग के बच्चों के लिए कोई प्लेग्राउंड है जो होना चाहिए, जितना भी है सब एनटीपीसी के थ्रू है, तो एनटीपीसी तक वहाँ तक छोटे बच्चों को भेजना खेलने या किसी भी तरह से वो है। दूसरा, साडा में तो फूंक मारने से भी लाइट गोल हो जाती है, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है साडा की। और हर दूसरे दिन हमारे यहाँ लाइट गोल है, जिससे बच्चों का तो एजुकेशन इफेक्ट होता ही है। और मेरे ख्याल से हर कोई साडा में इतना ज़्यादा नहीं है, सब रहते ज़रूर हैं, पर कई लोग इतने सक्षम नहीं है कि हर कोई इन्वर्टर लगा के यूज़ कर सके।
जी जी जी, मैं ये कह रहा था कि पार्षद महोदय यहाँ साढ़े तीन साल का कार्यकाल जा चुका है, अभी डेढ़ साल का कार्यकाल बचा हुआ है, तो आप कितने संतुष्ट नजर आ रहे हैं पार्षद?
आज तक हम उनको कभी नहीं देखे हैं, बिल्कुल नहीं देख पाए हैं उनको।
मतलब देख भी नहीं पाए।
वोटिंग के बाद आज तक दोबारा कभी नहीं देखे हैं।
जी जी जी, क्या कहने थे?
हम तो आज तक देखे ही नहीं कि हमारी पार्षद है कौन, और आज भी उसका वेट कर रहे थे कि चलो आज देखने को मिलेगा, लेकिन आज भी ऐसा हाल हुआ कि उसको जब डर नहीं था तो वो आती सामने और हमारी बात सुनती कि मतलब इनको प्रॉब्लम क्या है। तो उसको खुद डर था कि हम साडा में कुछ इम्प्रूव ही नहीं किए हैं तो मैं जाऊं कैसे सामने, और जाऊंगी तो फिर मीडिया देखेगी, लोग देखेंगे, चार बात सुनने को मिलेगा, तो हम जाते ही नहीं। नहीं तो दस बार कॉल कर क्यों करते, उसको तो डर नहीं रहता तो तुरंत आती और बोलती हमारे सामने फेस टू फेस कि हम ये कार्य किए हैं। तो हमको इतना मतलब यहाँ पे खड़े होके ये चीज़ बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती ना कि यहाँ नाली ख़राब है, हमारे बच्चे बीमार पड़ रहे हैं, यहाँ लाइट की सुविधा नहीं है, यहाँ पे ये है, यहाँ वो है। हम उससे सामने फेस टू फेस बात करते। जब उसको डर नहीं था तो और आती और उसको डर है कि हाँ कुछ किए ही नहीं है तो हम कैसे सामने जाएं।
मतलब अभी तक अभी तक वाकई हमने भी तीन बजे से कॉल किया था उन्हें, तब भी, भी नहीं हमारे बीच। बताइए मैम किस तरह संतुष्ट नजर आ रही है पार्षद?
पार्षद तो हम लोगों ने देखी नहीं है अपने, और कभी उनको हम लोग पहचान भी नहीं पाए कि वो कौन है, क्या काम करती है। पर यहाँ जो ठेका शराब का खुला है उसको बंद होना चाहिए। और यहाँ से
नहीं, इसके लिए थोड़ा सा आंदोलन आपको पार्षद के साथ मिलकर करना होगा।
जी जी जी, तो पार्षद आए तो सामने। <laughs> पार्षद।
चलिए चलिए इधर इधर हमारी इधर हमारी भाभियाँ बताएंगे क्या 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 परेशानी झेल रहे हैं आप।
मेन तो लाइट की ही झेल रहे हैं।
इधर आ जाइए आगे आ जाइए।
हाँ। हाँ, मेन तो लाइट की प्रॉब्लम है यहाँ। बच्चों की पढ़ाई में बहुत ही दिक्कत हो रही है और नालियों की है बहुत ही, जो कि स्थिति बहुत ही उसकी गंदी है। ये सब में गंदगी की तरफ किसी का ध्यान नहीं जा रहा है।
सबसे बड़ी बात यहाँ कचड़े का ऐसा सिस्टम है, मैं तो आज तक किसी शहर में ऐसा नहीं देखी। दो डब्बा देकर गए और चलो दो डब्बा देकर गए, इसमें गीला डालना है, इसमें सूखा डालना। तुम हमें बोलती हो इम्प्रूव हो, और तुम तो पहले कचड़े वाली आती है एक दिन गैप करके, हम एक दिन कचरा अपने घर में रखेंगे और एक दिन बाहर फेंकेंगे। अरे तो उस दिन भी मत भेजो ना, हम बाहर ही फेंकेंगे। नहीं, या तो कॉलोनी कॉलोनी में आप बॉक्स बनवाओ, उसमें कचरा फेंकेंगे, या तो डेली आओ, नियम से आओ कि हमको मालूम है कि इतने टाइम आएगी, हम इतने टाइम कचरा फेंकेंगे, तो फिर इतना गंदगी नहीं होगा।
जी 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 बताएं बताएं।
हमारे यहाँ सिर्फ कचरे वाले संडे के संडे आते हैं, जैसे कुछ अलग से वो करना है उसमें भी कुछ चार्जेस मांगते हैं। अगर चार्ज पे करेंगे तो आप कहते हैं डेली आएंगे, और अगर आप चार्जेस नहीं देते हैं मंथली तो ना हमको डब्बा मिला है ना कुछ, और बोलते हैं कि डेली अगर नहीं देंगे तो हम संडे या जब भी उनका मन है तभी आएंगे।
तो डर भी नहीं रहता। मैं उसको बोल रही हूँ कि मैं जाके निगम में तुम्हारी शिकायत करूँगी कि तुम डेली क्यों नहीं आती, तो क्या बोलती है वो कर दो ना, मैं नंबर दूँ क्या?
अच्छा,
मतलब इतना, अरे ये तो खुद, हाँ पूरे विश्वास के साथ बोलती है कि नंबर आपको मैं दूँ क्या?
पूरे डेयर के साथ कहते हैं।
तो अब मैं मतलब कि फिर तो बोलना ही बेकार है ना वहाँ जाके, क्योंकि जब उसको डर नहीं है तो फिर मेरे को मालूम है कि मेरा बात तो कोई सुनेगा ही नहीं।
जी जी आप कुछ कहना चाहेंगे?
जी, पाइपलाइन का यहाँ जैसे कि अभी काम चला है, रोड के किनारे पाइपलाइन बिछा हुआ है। एक तो ऐसे ही नाली पूरा जाम है और उसके बारे में कंप्लेन करो तो कोई साफ़ नहीं करते हैं।
साफ सफाई नहीं होती है।
नहीं नहीं, और बिजली का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है।
चलिए चलिए, ये हमारा दुर्भाग्य है कि इस वार्ड में अभी पार्षद भी मौजूद नहीं है और ये इस चर्चा को हम यहाँ पर थोड़ा सा विराम देना चाहेंगे क्योंकि पार्षद अपना पक्ष रख ही नहीं पा रहा है। और चलिए हम यहाँ पर दो मिनट का ब्रेक लेते हैं, दो मिनट के ब्रेक जी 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 चलिए एक एक बात हमारे सर कह रहे हैं, सिंह सर।
साडा कॉलोनी में 1992 में हम लोग यहाँ विरासत हुए और आज तक प्रॉपर्टी टैक्स के लिए तो कैंप लगा देता है कि प्रॉपर्टी टैक्स चाहिए, लेकिन आज तक किसी गली में इतने कचरे के अंबार है और जितने यहाँ के सुपर इन्वायरमेंट किया गया है, टोटल उसके ढक्कन को तोड़ के बेच के खा गए और सारे चैम्बर के अंदर में पत्थर डाल करके जाम कर दिए।
जी जी
जितना सीवर की स्थिति खराब है साइड सादा कॉलोनी में, विश्व में कहीं नहीं होगा। आप इसमें सबसे पहले कार्रवाई किया जाए, अन्यथा इस बार हम लोग बहिष्कार करेंगे वोट को, नोटा में जाएंगे। बाकी इसके अलावा तो कोई साधन नहीं हमारे पास।
जी जी जी, क्या कहना चाहेंगे सर?
भैया ऐसा है कि हमारे यहाँ साडा कॉलोनी में आज करीब 20 साल 24 साल मेरे को हो गया। 24 साल से साडा कॉलोनी का पूरे जितने गली के रोड हैं सारे रोड फूटे हुए थे। संजोग से अगले साल ऐसा सौभाग्य हम लोग को प्राप्त हुआ कि रोड बना। उसके बाद ये स्कीम आया पानी का पाइप डालने का। वो रोड में इतना सटा के पाइप का डाल दिया गया कि रोड पूरे फूट के सारे के सारे बर्बाद हो गए। आज के डेट में आप कोरबा कॉलोनी में किधर भी घूम जाइए, सारे के सारे रोड आपको ख़राब मिलेंगे, रोड पूरे फूट गए। बिजली की स्थिति इस कॉलोनी की ऐसी है कि अगर मतलब हल्का हवा चले तो भी उसको कटना है, पानी थोड़ा गिरे तो भी कटना है, ना पानी चले तो भी कटना है।
जी जी, बताएं सर, कैसा कैसा फील कर रहे हैं? हालांकि ये पार्षद अभी अभी नहीं है तो हम कुछ जवाब ले भी नहीं पा रहे हैं।
पार्षद से पूरा कॉलोनी असंतुष्ट है और पार्षद को चुनाव के बाद नहीं देखा गया, ये जो बोल रहे हैं एकदम सही है। हमारे यहाँ सीवरेज की सबसे बड़ी समस्या है। ये देखो पानी टंकी बन रहा है, उसके उस पार जो है सीवरेज टैंक बनाया गया और वो साल भर भी नहीं हुआ, पूरा भर गया और उसके चारों तरफ ओवरफ्लो का गंदा पानी फैला हुआ है और उसमें जानवर वगैरह डूब जाते हैं समय में और उसके कारण दुर्गंध पूरा इधर आता है, हवा चलता है तो, और मच्छर वगैरह सब पनपते हैं, उससे बीमारियों का प्रकोप फैल रहा है कॉलोनी में।
चलिए चलिए, ये तो हम अभी आ, आ, जी जी, कुछ कहना चाह रही हैं मैम?
सर, सीवेज लाइन का जैसे सर ने बताया, हमारे यहाँ टॉयलेट जाम होते हैं अगर, तो बारह हज़ार दे के इस बार तीन चार फैमिलीज इकट्ठा होकर, क्योंकि आगे कहीं फ्लो नहीं है, सब तो बीच में जाम है, तो उसके लिए हमको पे करके खुद, अगर आपको क्लीनिंग करानी तो उन लोग जितना चार्ज करेंगे उतना आपको पे करना है और उसके बाद ही क्लीनिंग होगी। और कचरे के कारण अगर आपको कोई भी इन्फेक्शन होता है, जैसे अभी डेंगू बहुत चल रहा है ना, लेकिन किसी ने उसके लिए सपोर्ट नहीं किया कि डेंगू के लिए कुछ किया जाए, या कोई भी इनिशिएटिव लेने को तैयार ही नहीं है। और अगर जो लेना भी चाह रहे हैं, एक आम नागरिक अगर कुछ कर भी रहे हैं तो उसमें भी ऑब्जेक्शन किया जा रहा है बार बार। ये जो हमारे यहाँ फॉग मशीन कल घूमी है हमारे घर के पास, तो इंडिविजुअली हमारे बाड़ी में घुमा के गए हैं कि वहाँ बहुत ज़्यादा बाड़ी में पेड़ हैं तो कहीं वहाँ डेंगू के मच्छर ना हो, इसलिए उन्होंने पर्सनली घुमाया है। और इसके लिए मैं जन संगठनों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी कि कम से कम एक आम आदमी के घर उन्होंने आकर ये पहल की है और उनसे हमको कोई नहीं ये जानता था कि वो कौन है, लेकिन उन्होंने बोला कि आपके यहाँ बाड़ी है तो हम क्लीनिंग कर दें क्या, तो हम लोग ने कहा हाँ आप कर दीजिए। तो वो बहुत अच्छी लगी कि उन्होंने कोई एक पहल की है आम नागरिक ने, जिनका सबको हम समर्थन करना चाहिए।
चलिए चलिए, जन संगठन के लोग आके कार्य के, बताइए सर, कितने संतुष्ट नजर आ रहे हैं?
नहीं, बिल्कुल संतुष्ट नहीं है। पार्षद जी का यहाँ कोई कार्य नहीं है, ना वो नज़र आते हैं और पूरा सड़कें कोई सफाई नहीं है, सीवरेज पूरा खुदा हुआ है, कोई स्ट्रीट लाइट की कोई व्यवस्था नहीं है, कोई काम नहीं।
थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत यहाँ पर जो बिजली की व्यवस्था सुधरी है, वो जैसी अभी एक हमारी बहन ने बोला, जन संगठन जन संगठन वालों ने आकर के यहाँ पर नगर निगम ने तो अपना दायित्व नहीं निभाया बिल्कुल भी, पर जन संगठन जो विशाल केलकर जी के नेतृत्व में यहाँ काम कर रहा है, उनने हमारे कॉलोनी के लिए और इस क्षेत्र के लिए काफ़ी काम कर रहे हैं। वो बिजली की समस्या से भी काफ़ी हद तक मुक्ति मिली और डेंगू के लिए वो अपना खुद के खर्च पे मशीन, फॉगिंग मशीन ला करके घर घर में और पूरा रोडों में और आसपास।
आपका कहना यह है कि नगर निगम से कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है,
कोई फायदा नहीं। नगर निगम तो अपने दायित्व को निभा ही नहीं रहा, खाली टैक्स ले रहा है वो हम लोगों से, बस।
टैक्स माफ भी तो हुए हैं, बता रहे हैं।
कोई माफ नहीं हुआ है, पूरा सारा टैक्स ले रहा है और दम दे करके टैक्स ले रहा है।
जी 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 बताएं।
पश्चिमी क्षेत्र का पूरा।
पार्षद महोदया से सभी बहुत ही असंतुष्ट हैं, किसी भी तरह की सफाई नहीं है, बिजली का प्रॉब्लम है, यानी पूरा गटर जो है जाम हो रहा है, सड़क सड़कों पर जो है उसका मैला फैल रहा है, लेकिन कोई भी सुनवाई नहीं होती है। इवन 1100 नंबर जो बहुत पॉपुलर है कि वहाँ पर शिकायत करने से अटेंड होगा, कोई भी रिस्पांस नहीं मिलता है और वो लोग स्वतः जो है छः दिन के बाद उसे कंप्लेंट को कैंसिल कर देते हैं कि आदमी गया था, नहीं हो पाया, ठीक, फिर दोबारा कर दीजिएगा, ये उनकी वर्डिंग रहती है। लेकिन कोई
बिजली बिजली की शिकायत भी दूर नहीं हो पा रही है।
बिजली की शिकायतें भी नहीं दूर हो रही हैं। उनका कहना है ग्यारह सौ पर कि।
पूरे सड़सठ वार्डों में देखने को मिलती है और जहां तक हमने भी शिकायत की थी तब भी ये कहा गया था कि सिर्फ हमारे वहाँ एक आदमी, मतलब सड़सठ वार्ड और एक आदमी है। ये बहुत ही दुखद भरी स्थिति है बिजली स्ट्रीट लाइट के लिए। फिलहाल पार्षद नहीं होने के कारण हम उनका पक्ष नहीं ले पा रहे हैं और।
इकसठ सालों के विश्वास का प्रतीक अनूपचंद तिलोकचंद ज्वेलर्स, कोरबा शहर का एकमात्र भव्य शोरूम, मध्य भारत का नंबर वन ब्रांड। गोल्ड एवं मेकिंग चार्ज सबसे कम दर पर उपलब्ध है। हॉलमार्क ज्वेलरी की विशाल श्रृंखला उपलब्ध है। डायमंड ज्वेलरी आईजीआई और जीआईए प्रमाणिकता के साथ कम रेट पर उपलब्ध। एंटीक ज्वेलरी और कुंदन ज्वेलरी की विशाल श्रृंखला। पुराने ज्वेलरी को कैरेटोमीटर से परखने की सुविधा। गोल्ड क्लब स्कीम के तहत इक्यावन प्रतिशत के मेकिंग चार्ज में छूट का लाभ उठाइए। वैलेट पार्किंग की सुविधा। Anopchand Tilokchand jewellers, power house road, Korba. हमारा टोल फ्री नंबर है one eight double zero two seven zero double four double seven.
कोरबा में एक जाना पहचाना नाम लोकेश फर्नीचर। आपके मकान को बनाएं एक सुंदर घर। जीरो परसेंट ब्याज पर बजाज फाइनेंस द्वारा तत्काल फाइनेंस की सुविधा। फर्नीचर्स की दुनिया में एक विश्वसनीय नाम। आपकी संतुष्टि हमारी पूंजी है, आपका विश्वास हमारा आधार है। उच्चतम क्वालिटी हमारा वादा है। दो वर्ष की गारंटी के साथ घर पहुंच सेवा उपलब्ध। हमारे यहाँ आप पाएंगे luxury sofa set, bedroom set, wardrobe, office table, revolving chair, dining table, centre table, dressing table, peps एवं Duroflex mattress, couch, modular kitchen, special शादी के आइटम में भारी छूट, लोहा अलमारी एवं सभी प्रकार के फर्नीचर्स उपलब्ध। आपके पसंदीदा साइज एवं डिजाइन के सामान ऑर्डर पर बनाए जाते हैं। हमारा पता Lokesh furnitures, power house road, Sunaria पुल के पास, Korba. Mobile number nine three zero two three zero nine zero five two और eight two three four double zero seven three four eight.
हम चलते हैं विधानसभा की ओर। विधानसभा चुनाव आने वाले समय में होने वाले हैं और कोरबा में थोड़ा सा त्रिकोणीय स्थिति दिख रही है। कांग्रेस से जय सिंह जी का नाम आ रहा है, आ, जोगी कांग्रेस से हमारे बीच राम सिंह अग्रवाल जी का नाम आ रहा है, आपसे अनूप अग्रवाल का नाम आ रहा है और भी आ, संगठन के लोग अपना नाम, नाम दाखिल कर रहे हैं। देखते हैं आ, आने वाला समय क्या कहता है। हम पब्लिक से ही जानते हैं, पब्लिक का ही रुझान लेते हैं कि क्या माहौल दिख रहा है भैया।
पहले हम इसे बोलिए। चलिए, रुझान तो यही है जो देखिए आज पंद्रह साल हमारे माननीय रमन सिंह जी का हो गया कार्यकाल, वो मिला जुला के बहुत अच्छा कार्य किए हैं और जनता में उनके ऊपर भरोसा है। चाहे वो भारतीय जनता पार्टी से कोई भी कैंडिडेट खड़े होंगे उनके लिए हाँ, नाम नहीं है, लेकिन कोई भी आएंगे उनको जीत होगी।
जी जी। अभी नाम शामिल तो नहीं आया है। जी जी। आ, इधर इधर क्या कहना चाहेंगे सर कि
भैया इस बार तो हम चाह रहे हैं कि जोगी कांग्रेस हमारे देश प्रदेश में आए और माननीय जोगी जी मुख्यमंत्री बने ताकि हमारे प्रदेश का कल्याण हो।
मैं, मैं कोरबा, कोर, कोरबा विधानसभा
हाँ, चेंज होना चाहिए बिल्कुल। कोरबा में बिल्कुल राम सिंह अग्रवाल जिंदाबाद।
राम सिंह अग्रवाल जिंदाबाद कहना। चलिए चलिए इधर और और लोगों से जानते हैं क्या कह रहे हैं भाई। राम सिंह अग्रवाल, राम सिंह अग्रवाल जी का नाम सामने आ रहा है।
भैया ये जितने पार्टी के नाम ले रहे हो ना, मेरा विचार है बिल्कुल सारा कॉलोनी एक पक्ष होकर के नोटा में जाए।
नोटा में जाए। चलिए आप नोटा में, आप बताइए सर,
मैं भी यही पक्ष में हूँ जी, नोटा में।
चलिए क्या कहना चाहेंगे सर बताइए।
हाँ, काम तो कुछ होना नहीं है इसलिए नोटा जाना बेटर है।
चलिए ये समस्याओं का हल नहीं, क्या कहना चाहेंगे सर आप बताइए।
हाँ, वैसे बीजेपी काफ़ी पॉपुलर पार्टी है, निसंदेह उसको पुनः सरकार में आना चाहिए।
चलिए ये कह रहे हैं बीजेपी।
हमने पश्चिम क्षेत्रों में हर बार चाहे कांग्रेस पार्टी को चाहे भारतीय जनता पार्टी को हर बार चुना है, मगर ये दोनों पार्टी ने पश्चिम क्षेत्रों के साथ हर बार अनदेखा किया है। एक एक युवा जन संगठन विशाल केलकर वो रोड भर रहा है, वो बिजली के लिए लड़ रहा है, यहाँ रेडियम मतलब रोड में जो दुर्घटना घटनाएं हो रही हैं जानवरों के द्वारा, उसके समाधान के लिए लड़ रहा है। क्या ये जनप्रतिनिधि को चुने हैं हम लोग, इनका कर्तव्य नहीं बनता, मगर एक युवा आ रहा है। तो इस बार प्रदेश में पूरी परिवर्तन की लहर है, तय है, जैसे चाचा जी ने बोले हैं कि पूर्ण बहुमत से जोगी जी आ रहे हैं और सरकार बना रहे हैं।
जी जी जी, इधर जोगी जोगी जी कह रहे हैं, बताइए सर क्या कहना चाहेंगे? आ रहा हूँ सर, आ रहे हैं, आ रहे हैं, आपके पास आएंगे बिल्कुल।
नहीं, बेशक भाई साहब बोल रहे हैं जोगी जी ठीक है, लेकिन लेकिन जो कोई भी पार्टी कोरबा का, हम प्रदेश का बात नहीं करेंगे, कोरबा का बात करेंगे, तो कोरबा विधानसभा क्षेत्र में भाई साहब लोग बोले हैं नोटा के लिए, मेरा मत है जो नोटा में पड़े तो ज़्यादा अच्छा है।
कोरबा कोरबा विधानसभा की चर्चा हो रही है।
क्यों क्यों नोटा में पड़े, उसका कारण सबसे बड़ा कारण है जो जितने भी हमारे जनप्रतिनिधि बनते हैं कोरबा के बनते हैं और सारे विकास का काम कोरबा में होता है, सारे मुद्राएं यहाँ से जाती है, राजस्व यहाँ से जाती है पश्चिमी क्षेत्र से, लेकिन पश्चिमी क्षेत्र में डेवलपमेंट का काम कुछ भी नहीं होता है, इसलिए नोटा में जाए तो ज़्यादा अच्छा है।
जी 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 जी, ये नो नो आप आप नोटा में कह रहे हैं लेकिन
दे, देखिए, जनप्रतिनिधियों के उदासीनता के कारण ही जो पावर हब बना है
जनसंगठन वाले को दो ना, नोटा में क्यों दे रहे हो? नहीं, प्रतिनिधि निश्चित करना है तो
जी जी
उसमें या तो मेडिकल कॉलेज खुलना था या कोई बड़ा ऐसे अपने को सुविधा मिलना था जिससे कि यहाँ लोगों के भलाई का कोई काम हो।
जी जी,
वहाँ वो छोटे छोटे बच्चों का हॉस्टल स्कूल खोल दिए हैं।
कहाँ पर?
ये पावर हब जो एजुकेशन हब बना है करोड़ों अरबों रुपए का, यहाँ आपके मेडिकल के लिए कोई फैसिलिटी नहीं है हमारे इस क्षेत्र में।
चाहिए
अगर यहाँ के तीनों ये S C C L, M P B, N T P C और अपना नगर निगम सब मिले तो कम से कम एक मेडिकल कॉलेज तो खुलना चाहिए था।
सर सर मैं यही कहना यही जानना चाह रहा हूँ कि मैं कोरबा विधानसभा में यही जानना चाहता हूँ कि क्या इस बार बदलाव आएगा, क्या आ रहा है इस बार, आप उसी पे चर्चा कर रहे हैं।
ब, बदलाव तो अब देखिए एक आदमी के बस की बात नहीं है, लेकिन हम लोग का ये पहल रहेगा कि जो इस उद्देश्य इस दिशा में कार्य करने के लिए हम लोग को एक माने प्रॉमिस करेगा या उस दिशा में उसको देखेंगे, उसके तरफ हम वोट करेंगे।
मैं ये जनसमूह के लोग की बात कर रहा हूँ। जी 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 सर सर आप क्या कहना चाहेंगे इस बार क्या दिख रहा है?
हमारा हम तो ये सोच रहे हैं कि हमारे दर्री क्षेत्र के जितने कार्यकर्ता इधर हैं सबको एकजुट होकर कम से कम एक ऐसा जनप्रतिनिधि सामने आ रहा है जो हमारे लिए काम कर रहा है, यहाँ घूम घूम के लाइट की समस्या देख रहा है, रोड की समस्या देख रहा है, विशाल केलकर, उसको समर्थन करो ना सब लोग मिलके।
जी जी,
एक समर्थन करेंगे तो दर्री क्षेत्र से इधर तो कम से कम प्रतिनिधित्व तो मिलेगा किसी को।
चलिए कोई विशाल केलकर जी का नाम आ रहा है। जी जी सर, आप आप अपनी कुछ बात कहना चाह रहे हैं? जोगी जी का नाम आया, राम सिंह अग्रवाल जी का नाम आया,
वैसे मैं आपको बता दूं, सौ परसेंट होता है, एक से एक परसेंट जयसिंह अग्रवाल जीतेगा। नोटा में वोट दे के अपना वोट खराब मत करो, मेरा सबसे कहना है। और रही बात इसकी, पंद्रह साल से यहाँ बीजेपी का मेयर था, दर्री में विकास नहीं हुआ। जो विकास अभी कांग्रेस के कार्यकाल में हुआ आज तक कभी नहीं हुआ।
ये अभी भी यहाँ के लोग कह रहे हैं कि अभी भी हमने पार्षद को नहीं देखा है, साढ़े तीन साल होगा कह रहे हैं।
नहीं, पार्षद सुनिए, पार्षद को नहीं देखा, लेकिन महापौर आपके यहाँ कथा हो उसमें भी रहती है, महापौर हर घर में जाती है, हर एक की दुख सुविधा सुनती है।
जी जी जी, अभी अभी आपका जवाब आपका जवाब दे रहे हैं, आपका जवाब।
अच्छा सुनो भैया, दर्री में अभी रोड टूटा था, मैं जब भी गई हूँ, मतलब लगभग लगभग तीन बार मैं गई, रात को लौट कर आ रही थी और पानी इतना भरा रहता है ना, वो दिखता ही नहीं है।
इस बात को हम
वहाँ एक कंडाल पड़ा हुआ था, वो कितने महीने से एक बोर्डिंग पड़ा था, उसको कोई हटाने का कोई मतलब ही नहीं था उनको। तो जब भी आई ना मैं, एक्सीडेंट होने से बचा, तब तो कोई बीजेपी ना कांग्रेस ना कोई ना कोई नहीं दिखा। तो वो जन मतलब बोलते ना आम आदमी।
जी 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 जी, बताएं बताएं, मैं आपसे आपसे जवाब लूंगा सर।
मैं क्लियर कर दूं, एक्चुअल ये अपना गोपालपुर से लेके और अप्पू घर तक ये रोड नगर निगम के अंतर्गत नहीं है। सुनिए सुनिए, ये रोड जो है पहले एनएच को दिया, एनएच ने पीडब्ल्यूडी को दिया, पीडब्ल्यूडी को करना था, पीडब्ल्यूडी नहीं कर रही है। और जहाँ तक रोड पूरे छत्तीसगढ़ के रोडों में ये वो स्थित हो गई है कि चलना मुश्किल हो रहा है। हमारे यहाँ तो महापौर और विधायक बहुत लगे हुए हैं, लेकिन
जैसा कि तिवारी जी बोले, उसका जवाब है कि ये सामने संत कबीर भवन बना हुआ है, पचासों लाख रुपया लगा के एक हमारे भाई ने इस बिल्डिंग को बनाया और उस आदमी को आज ऐसी स्थिति है कि परिवार सहित सुसाइड करने पे तैयार है, आज तक एक रुपया नहीं दिया गया। ये हमारे महापौर सर का यहाँ then है। और बोलते हैं कि कांग्रेस ने ये काम किया वो काम किया, यही काम होती है। इतनी बड़ी बिल्डिंग बना के दे दी, एक रुपया उस आदमी को दिए नहीं, वो परिवार सहित सुसाइड करने पे तैयार है।
इस- मतलब ये जमीन दूसरे की थी?
जमीन नहीं सर, ये बिल्डिंग का बिल्डिंग इनोवेशन किया गया, इसका पेमेंट आज तक एक उस पार्टी को नहीं दिया गया।
मतलब बनाने वाले को पैसे नहीं मिले?
नहीं, नहीं मिला, आज तक एक रुपया नहीं मिला।
क्या क्या कहना चाहेंगे सर जी, ये बताएं।
ये, ये जो आरोप लगा रहे हंड्रेड परसेंट असत्य हैं। हमारे जो महापौर ने ये साढ़े चार साढ़े तीन साल में जो कार्य किया वो पंद्रह साल के इतिहास में कोरबा में नहीं हुआ।
पंद्रह साल के इतिहास में कुछ
मैं जवाब दूंगा महापौर जी, मैं मैं जवाब दूंगा। श्रीमान जी बोले पीडब्ल्यूडी का रोड है, मैं मानता हूँ पीडब्ल्यूडी का रोड है, मैं मानता हूँ, लेकिन ये कोरबा से जमनीपाली गोपालपुर तक नगर निगम क्षेत्र है, क्या नगर निगम का दायित्व नहीं बनता है जो उस रोड को भरे? एक्सीडेंट हो रहा है, एक एक्सीडेंट हो रहा है, ठीक है, वो रोड का वो रोड का जीर्णोद्धार नहीं हुआ हमारे।
साढ़े चार साल हो गए हैं, साढ़े चार साल हो गए हैं विधायक जी को विधायक बने, अभी याद आ रही है रोड की, अभी याद आ रही है, जबकि विधायक फंड से, महापौर फंड से ये रोड बन जाना चाहिए था। अब कोरबा की इतिहास में काले पन्नों पे लिखा जाएगा कि विधायक फंड भी इनके पास है, महापौर फंड भी है। ये कैसा आंदोलन कर रहे हैं, कैसा माहौल बनाना चाहते हैं कोरबा में?
ये रोड किसकी है ये हम लोग नहीं डिसाइड करेंगे कि पीडब्ल्यूडी की है कि नगर निगम की है।
भैया ने बोला
ये रोड हमारी है, आम जनता की रोड है, क्योंकि डेली ट्रैवल हमको करना पड़ता है। हम हर दिन इनोवा या स्कॉर्पियो में बैठकर और महीनों में एक बार सिर्फ इस तरह भ्रमण नहीं करते हैं, हमको डेली के आना जाना है। तो ये रोड हमारी है और इस पे जो काम कर रहा है हम सिर्फ उसी का समर्थन करेंगे।
भैया ने तुरंत मेरे बात को काट दिया कि वो उनका ज़िम्मेदारी नहीं है, वो तो कांग्रेस का काम ही नहीं है, वो बीजेपी का काम ही नहीं है। अरे तो क्या ये वो मेरा काम है क्या कि मैं वहाँ से बोर्डिंग हटाऊँगी, मैं वहाँ गड्ढा खोदूँगी?
हमारी बहन ने जो कहा हम बिल्कुल सहमत हैं, हम टैक्स देते हैं, लेकिन इसके संबंध में भी बता दें, महापौर और विधायक ने कई लेटर लिखे रमन सिंह को कि ये रोड हमको हैंड ओवर कर दो, लेकिन अभी तक हैंड ओवर नहीं हुआ है। उनकी मजबूरी है, अच्छा उनकी मजबूरी है, नहीं कर सकते उसमें। अभी पीडब्ल्यूडी तैयार है, जब उस दिन धरना हुआ कि हम रोड देने को तैयार हैं, जिस दिन नगर निगम को मिल जाएगा रोड ये बन जाएगा।
सर एक मिनट, एक मिनट, रोड रोड वो पीडब्ल्यूडी की बात कर रहे हैं, ठीक है, मैं मानता हूँ रोड पीडब्ल्यूडी का है, वो नहीं काम करना चाहते हैं, रमन सिंह पर थोप रहे हैं, लेकिन जो सीवरेज ट्रीटमेंट सीवरेज प्लांट है यहाँ पर, आप चल के देखें, वो किसका काम है?
थोड़ा थोड़ा पास आएँगे।
वो रमन सिंह का काम है।
वाकई वाकई ये सीवरेज सीवरेज की बात आ रही है।
नहीं नहीं, हम इनकी बात से
साढ़े तीन साल हो गया सर, लोग पार्षद नहीं देख पा रहे।
अरे सुनिए, वो सुनो, वो मैं मानता हूँ ये बोल रहे हैं, लेकिन उसमें जो है हम लोगों की भी उसमें कुछ गलतियां हैं। न, आज आज आप देखिए हर घर के सामने नाली ब्लॉकेज होगी, हमारी पब्लिक की भी गलती है, वहीं कचरा डाल देंगे, वहीं वो अच्छा अपना सीवर टैंक महीनों साफ नहीं, सालों साफ नहीं कराएंगे। ये इसमें गलती जो है पब्लिक की भी है।
ये कह रहे पब्लिक की भी गलती है, वो अपने कचरा।
पब्लिक का कोई गलती नहीं है सर, पब्लिक का कोई गलती नहीं है।
जी जी जी, बताएं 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 क्या मत
मैं बोलती हूँ सर, जो जो काम यहाँ पर चार आज पाँचवा साल होने को आ गया है, जो रोड का काम पार्षद नहीं करवा पाई, वो आम इंसान इस कॉलोनी में रहने वाले केलकर भैया ने करवा दिए हैं।
ये जी जी भैया बताएं।
बोलिए।
क्या है, हमारे नेता खाली अपना पॉकेट भरते हैं, जनता के बारे में नहीं सोचते। खाली हमारा पॉकेट। पीडब्ल्यूडी पीडब्ल्यू क्यों? हम प्रतिनिधि चुने हैं, उनका काम है जनता की सेवा करना। क्यों वोट देते हैं हम?
चलिए, ये तो ये ये मुद्दे की बात चलती रहेगी और अंधेरा भी हो चुका है, हमारा कैमरा जवाब देगा क्योंकि हम कवरेज करने में थोड़े से नाकाबिल हो गए और सबकी आवाज़, हालांकि पार्षद हमारे बीच नहीं हुई है, हम उनका पक्ष नहीं ले पा रहे हैं। और ये जहां तक विधानसभा की बात आ रही है, इसमें भी त्रिकोणीय स्थिति दिख रही है। कोई जोगी कह रहा है, कोई आ, आ, राम सिंह अग्रवाल कह रहा है, कोई जयसिंह अग्रवाल कह रहा है और कोई जन संगठन <laughs> जन संगठन से भी नाम आ रहा है। तो चलिए, वो जादू का पिटारा जिस दिन खुलेगा, जादू का पिटारा जिस दिन खुलेगा उस दिन ही हम फैसला करेंगे कि किस तरह कौन और किसके विधायक बनकर आ रहे हैं। इस पर चर्चा होती रहेगी और आप सभी का
चीज़ों को जो हमारी बेसिक नीड्स को ध्यान पर रख रहे हैं, सिर्फ हम उन्हीं को सपोर्ट करेंगे। वो कौन है?
जी जी जी, चलिए चलिए, वो वो मुद्दे मुद्दे की बात है और आप सभी ने यहाँ पर अपना समय दिया, इसके लिए हम सभी कॉलोनी वासियों का, सभी लोगों का, इधर हमारी माताएं बहनों का भी हम तहे दिल से धन्यवाद देते हैं। अब बोलेगा कोरबा, अब बोलेगा Korba. Thank you, thank you very much. आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। Thank you.